मैं कोई स्पीच नहीं देने वाला हूँ मैं बहुत जुनियर हूँ बहुती सीनियर लोग बैठे हैं लेकिन इतना मैं कहूंगा के लोग तंतर खत्रे में हैं देश का लोग तंतर खत्रे में हैं इनको ये लगता है कि ऐसे हम चला लेंगे डंडे से चला लेंगे ये देश किस के बाप की जगीर नहीं है ये 140 क्रोड लोगों का देश है ये आजादी ये आजादी हमें शहीद आजम भगत सिंग राजगुरू सुखदेब मदलाल धींगरा करतार सिंग सराबा चंदर शेकर अजासे हजारों योदाओं ने अपनी जवानी में अपनी जवानी में गले में फांसी के रसे लटका के ये अजादी हमें दिया है ये इनके किसी बाप दादे की जगीर नहीं है क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो इसको भी अंदर कर दो जो हस्पताल बनाता उसको अंदर कर दो जो सकूल बनाता उसको अंदर कर दो कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वो पत्ते नहीं है हम वो पत्ते नहीं है जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह दो अपनी उकात में रहें इस समझते क्या है यह अर्विन केजरीबल को अंदर कर दो हेमन सुरेन को अंदर कर दो इसके घार E.D. पेज दो इसके घार इसकी M.P. शिप कैंसल कर दो इसका घार छीन लो अरे मालिक तुम हो इन घरों के मालिक तुम हो इन घरों की मालिक 140 कुरोड जनता है कोई पता नहीं किस घर में लोगों ने किस को पहुँचाना है ये गलत फहमी में हैं हकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है यूं कहने को तो मुर्गे के सर पे वी ताज होता है आज सुनीता जी आज कलपना जी बैठे हैं सोनिया जी बैठे हैं मैं नमशकार करता हूँ नमन करता हूँ कि इन्होंने इतने दुख जेले इन्होंने क्या-क्या नहीं देखा अपनी जिन्दगी में आंदिया तुफान जेले लेकिन फिर भी इतने हॉसले वाले बैठे हैं और आपके साथ है आपका प्यार जो है सबसे बड़ी oxygen हो आपका प्यार है ये तालियां ये तालियां किसी को ऐसे नहीं मिलती किसी को दिहारी दे के मोधी मोधी करवाना बहुत इसी है जब कोई दिल से बोलता है न वो बात असर रखती है जब दिल से बोलता है ये देश के टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं जासे राहुल जी कह रहे है ये देश को नफर्द की आंदी में लेकर गए हुए ये ये CIA लेकर आए मैं पार्लिमेंट में था मैं MP था तब मैंने का जी मुझे बोलने का मौकर दीजिए कहते नहीं जी मैंने का जी तीस सेकंड कहते जी मैंने का जी तीस सेकंड कहते तीस सेकंड में क्या बोलोगे नहीं मैंने का जी बीस सेकंड कहते बीस मैंने का हाँ सपीकर साब कहने लगे आपका समय शुरू होता है आप तो मैंने बीस सेकंड में बोला मैंने कहा लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये कौम को कबीलों में मत बांटिये एक बहता दर्या है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये अर्विन केजरीवाल को तो गिरिफतार कर लोगे लेकिन उसकी सोच को कैसे गिरिफतार करोगे जो लाखों अर्विन केद्रिवार देश में पैदा हो चुके हैं उनको किस जेल में कैद करोगे अर्विन केद्रिवार एक भ्यक्ति नहीं है अर्विन केद्रिवार एक सोच का नाम है इंडिया गढ़ जोड एकठे हैं साब कठे हैं आज सबी के मेरे ख्याल में कहीं हो का तो सब को क्याओं कठे हो जाएं और इन विष्टाचारियों को कह दो बगवंत मान ने बोला था इन विष्टाचारियों को कह दो कि जितने मर्जी कठे कर लो पैसे हीरे मोती मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेव नहीं होती कोई पैसा साथ नहीं जाएगा लूट लो देश को कितना लूटना है गरीबों की बद्वाएं ना लो गरीबों की बद्वाएं ना लो हर बात पर जूट चल रहे हैं हर बात पर जूमला चल रहे हैं जूट पर जूट जूमले पर जूमला अभी जूमले बनाने वाली जुमले आएंगे यकीन मत करना मैंने तो पार्लिमेंट में बोल दिया था मैंने का जी पंद्रा लाग की रकम लिखता हूं तो कलम रुक जाती है पंद्रा लाग की रकम लिखता हूं तो कलम रुक जाती है काले धन के बारे में सोचता हूं तो स्याही सूक जाती है हर बात ही जुमला निकली, मोदी जी, अब तो ये भी शक है, क्या चाये बनानी आती है, मुझे लगता चाये भी नहीं बनानी आती होगी, जिस किसम का जूट चल रहा है, दोनों हाथ उपर खड़े करके, दो नारे लगा दीजिए, इनकलर, इनकलर, बारत मता की, वंदे, बोले, सोने ह अबादने बाद, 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 बाद,